इंतजार हुई खत्म, Matric Inter Result की फाइनल तारीख घोषित। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि मैट्रिक का रिजल्ट कब आएगा और इंटर का रिजल्ट कब आएगा, बैठक में क्या सब निर्णय लिए गए, कल जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुआ उसका क्या सब नतीजा रहा। यहाँ पर आप ऑफिशियल लेटर को देखेंगे और जानेंगे कि आपका रिजल्ट कब तक आ रहा है। तो तमाम हम न्यूज़ को जानेंगे विस्तार पूर्वक। चलिए एक एक कर सभी न्यूज़ को हम जानते हैं कि आपका रिजल्ट कब आएगा और इसमें आप फाइनल तिथि को जानेंगे और उसी तिथि को आपका रिजल्ट भी आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि समय पर आएगा मैट्रिक का रिजल्ट। मैट्रिक का रिजल्ट जो है समय पर जारी किया जाएगा और सत्तर फीसदी तक जांची गई कॉपियाँ। तो ये सत्रह मार्च का न्यूज़ है। तो सत्तर यानी अब तक जो है पचहत्तर फीसदी से अधिक कॉपी की जांच हो चुकी है। इसमें आप इंटर के रिजल्ट के बारे में जानेंगे और उसके कॉपी जांच के भी बारे में जानेंगे। तो इंटर का कॉपी जांच जो है वह समाप्त हो गया है। देख सकते हैं कि राजधानी के बारह मूल्यांकन केंद्रों पर रविवार को कॉपियों की जांच जारी रही। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के तत्वाधान में मैट्रिक की कॉपियों की जांच हो रही है। अब तक शहर के दो लाख से अधिक कॉपियों की जांच हो गई है। इससे समय पर रिजल्ट आने की उम्मीद प्रबल हो गई है। जिला कार्यक्रम अधिकारी मोतीउर रहमान का कहना है कि इंटर की कॉपियों की जांच का काम पूरा करने के बाद अब मैट्रिक की कॉपियों की जांच जोर शोर से चल रही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इंटर की जो है कॉपी की जांच वह पूरा हो गया है और मैट्रिक का कॉपी का जांच काफ़ी जोर शोर से चल रहा है। उसके बाद कोशिश की जा रही है कि समय पर पर कॉपियों की जांच हो और समय पर ही रिजल्ट आए। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मार्च एवं अप्रैल में इंटर एवं मैट्रिक का रिजल्ट घोषित करने की तिथि पूर्व में ही कर चुकी है। बोर्ड द्वारा प्रत्येक दिन कॉपियों की जांच की रिपोर्ट ली जा रही है। वित्त रहित शिक्षकों ने संभाली कमान। मैट्रिक की कॉपियों की जांच की कमान लगभग वित्त रहित शिक्षकों ने संभाल ली है। यहाँ पर देख सकते हैं कि नियोजित शिक्षकों की हड़ताल का असर, Bihar board की मैट्रिक परीक्षा की कॉपी की जांच की तारीख बढ़ानी पड़ी। यानी हड़ताली शिक्षक जो योगदान नहीं दिए, जिसके कारण कॉपी जांच की तिथि बढ़ा दी है। यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार में नियोजित शिक्षकों की हड़ताल का शिक्षा व्यवस्था पर बड़ा असर पड़ा है। सरकार ने हड़ताल की वजह से मैट्रिक परीक्षा की कॉपी की मूल्यांकन अंतिम तारीख में विस्तार किया है।
पहले कॉपी की जांच 5 मार्च से शुरू होकर 17 मार्च तक समाप्त कर लेना था, जिसे अब बढ़ाकर 22 मार्च कर दिया गया है। इस संबंध में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी डीएम और जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर जानकारी दी है। Bihar board ने अपने आदेश में कहा कि अब 22 मार्च तक हर हाल में मैट्रिक परीक्षा की कॉपी का मूल्यांकन कार्य समाप्त कर लेना है। अगर इसके पहले भी कॉपी जांच पूरा हो रहा है तो उसे समाप्त कर सूचित करना है। यहाँ पर नियोजित शिक्षकों की हड़ताल की वजह से इंटर मैट्रिक परीक्षा में भारी परेशानी हुई। उसके बाद कॉपी जांच में Bihar board काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी है। हालांकि Bihar board का दावा है कि नियोजित शिक्षकों की हड़ताल के बाद भी मैट्रिक और इंटर परीक्षा का रिजल्ट समय से जारी होगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ऑफिशियल लेटर है, जिसमें 5 मार्च से लेकर के 17 मार्च तक मैट्रिक कॉपी की जांच होनी थी, लेकिन अब जो है कि 22 मार्च तक कर दिया गया है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि Bihar board के अध्यक्ष Anand Kishore matric inter copy के मूल्यांकन कार्य का जायजा लिया, जिसमें इंटर का मूल्यांकन कार्य जो है पूरा हो चुका है और मैट्रिक की पचहत्तर फीसदी कॉपी की जांच की जा चुकी है। मैट्रिक की जो कॉपी जांच बच गई है उसे 22 मार्च तक हर हाल में पूरा करना है। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने सभी जिलों के डीएम डीओ के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की और मूल्यांकन कार्य जल्द से जल्द पूरा करवाने के लिए आवश्यक निर्देश दिए। हड़ताली शिक्षकों के योगदान नहीं देने के कारण मूल्यांकन कार्य को आगे बढ़ाया गया। जो भी शिक्षक मूल्यांकन कार्य में योगदान नहीं दिए हैं उसे अपने स्पष्ट कारण के साथ सूचित करने के लिए कहा गया। जो शिक्षक स्पष्ट कारण नहीं दे पाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो शिक्षक स्पष्ट कारण नहीं दे सके उस पर एफआईआर दर्ज करने के लिए कहा गया। बोर्ड ने मूल्यांकन कार्य तिथि से संबंधित विज्ञप्ति भी जारी कर दिया है। बोर्ड बैठक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बाद बोर्ड का कहना है कि इंटर का रिजल्ट मार्च के अंतिम में, यहाँ पर देख सकते हैं मार्च के अंतिम में यानी 31 मार्च, मार्च का अंतिम हो गया, जारी किए जाएंगे और मैट्रिक का रिजल्ट अप्रैल के प्रथम सप्ताह में जारी किए जाएंगे। आप इस न्यूज़ का पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चलाते हैं तो वहाँ पर जाए और सर्च करें Samrat sir mathematics, S A M R A T Samrat S I R, और मैथमेटिक्स का स्पेलिंग आप लोग जानते ही हैं। सर्च करके आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, वहाँ पर आपको सभी न्यूज़ का जो है पेपर कटिंग मिलते रहेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। कम से कम इस वीडियो को अपने दस ग्रुप में ज़रूर फैलाइए।